दोस्तों, आप सभी को नमस्कार। EvokeIAS ने bpsc mains सीरीज स्टार्ट की है, जिसकी आज 21वीं क्लास होगी। हम हर क्लास में एक टॉपिक लेते हैं जो मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है और उस टॉपिक से जुड़े हर उस पहलू पर चर्चा करते हैं जहां से एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। आज का हमारा टॉपिक कृषि क्षेत्र में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की भूमिका या उसकी उपयोगिता पर आधारित होगा। यह टॉपिक आपके जीएस पेपर टू के सेक्शन सी साइंस और टेक्नोलॉजी में पूछा जाएगा। यह टॉपिक न केवल bpsc mains के लिए इंपॉर्टेंट है, बल्कि अगर आप यूपीएससी या किसी अन्य स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तब भी यह बराबर महत्वपूर्ण हो जाता है आपके एग्जाम के लिए। बिना देर किए हुए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर दें ताकि ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचते रहें। इस टॉपिक को एक क्वेश्चन फॉर्मेट में हम लोग पढ़ेंगे, जैसे अपनी पिछली क्लासेज पढ़ते आ रहे हैं। सबसे पहले हमारी क्वेश्चन में भूमिका होती है, उसके बाद क्वेश्चन की मेन बॉडी और लास्ट में कंक्लूजन। तो देखेंगे इस टॉपिक से जुड़ी क्या हमारी भूमिका हो सकती है हमारे क्वेश्चन में। नेक्स्ट इसके मेन बॉडी में अन्य पहलुओं पर चर्चा करेंगे जहां से एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है। इसमें देखेंगे कृषि क्षेत्र में प्रौद्योगिकी आज क्यों जरूरी है, इसके क्या कारक हैं। देन उसके बाद देखेंगे भारत में कृषि विज्ञान प्रौद्योगिकी की क्या भूमिका और क्या इसकी उपयोगिता है। कृषि क्षेत्र में प्रौद्योगिकी को अपनाने हेतु क्या प्रयास किए गए हैं और उसके बाद कृषि क्षेत्र में प्रौद्योगिकी को अपनाने संबंधी क्या चुनौतियां, क्या बाधाएं हैं, इसको देखेंगे। और उसके बाद आगे की राह सजेशन के संदर्भ में देखेंगे, एक वे फॉरवर्ड के रूप में क्या अब हमारी आगे की राह होनी चाहिए और उसके बाद लास्ट में हमारा कंक्लूजन होगा। भूमिका में हम लोग कृषि के महत्व पर चर्चा करेंगे और उसके बाद देखेंगे क्या ऐसे कारक हैं, क्या ऐसे मुद्दे हैं जिसके संदर्भ में आज कृषि क्षेत्र में विज्ञान और प्रौद्योगिकी को अपनाना महत्वपूर्ण हो गया है। हमारी भूमिका कुछ इस तरीके से हो सकती है। भारतीय कृषि क्षेत्र अर्थव्यवस्था की रीढ़ है। जैसा हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ क्या है, कृषि है। जो इस बात का प्रमाण है कि आज जब कोविड नाइन्टीन के दौरान संपूर्ण अर्थव्यवस्था का सकल मूल्यवर्धन अर्थात ग्रास वैल्यू एडेड संकुचित होकर 7.2% पर पहुंच गया था, वहीं कृषि के लिए सकल मूल्यवर्धन में 3.4% की सकारात्मक वृद्धि देखी गई थी। और जब जब भारतीय अर्थव्यवस्था पर कोई निगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, चाहे वो मंदी का दौर हो या फिर कोई अन्य समय, भारत की कृषि अर्थव्यवस्था ने भारत को जिंदा किया है। इन सब के बावजूद आज कई ऐसे कारक या मुद्दे मौजूद हैं जो भारतीय कृषि प्रणाली में संरचनात्मक परिवर्तन की मांग कर रहे हैं। अब हम देखेंगे क्या ऐसे कारक, क्या ऐसे मुद्दे वर्तमान में मौजूद हैं जो यह मांग कर रहे हैं कि भारतीय कृषि प्रणाली में प्रौद्योगिकी को अपनाया जाना अनिवार्य है। पहला, बढ़ती जनसंख्या एवं खाद्य सुरक्षा का मुद्दा। उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं विश्व भूखमरी सूचकांक 2022 को यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं अपने एग्जाम्पल में और बता सकते हैं कि वर्ल्ड हंगर इंडेक्स 2022 में भारत 121 देशों में 107वां स्थान प्राप्त किया है, जो गंभीर श्रेणी के अंतर्गत आता है। यह स्थान पूरे एशिया में निम्नतर दूसरा स्थान है। तो एक बड़ा मुद्दा बन जाता है बढ़ती जनसंख्या और उस जनसंख्या को खाद्य सुरक्षा, पोषण सुरक्षा उपलब्ध कराना, और यह एक बड़ी समस्या है और इस समस्या को उदाहरण के माध्यम से आप बखूबी समझा सकते हैं वर्ल्ड हंगर इंडेक्स का एग्जाम्पल देके। नेक्स्ट, कृषि क्षेत्र में लचीली वृद्धि दर देखी जाती है। आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 का आप लोग इसको शामिल कर सकते हैं और एक ग्राफ के माध्यम से बता सकते हैं कि कृषि क्षेत्र में जो वृद्धि दर है वह बहुत धीमे अस्थिर बनी हुई है। आप ग्राफ में देख सकते हैं कि 2016-17 में कृषि क्षेत्र में वृद्धि दर 6.8% थी और उसके बाद 2017-18 में 0.2% घटकर 6.6 रह गई और 2018-19 में इसमें एक भारी गिरावट आई 2.6 की। उसके बाद फिर इसमें वृद्धि हुई 4.3 हो गया। देन उसके बाद 20-21 में फिर इसमें गिरावट आई और यह वृद्धि दर 3.6 रह गई और 2021-22 में थोड़ी सी इसमें फिर से वृद्धि देखने को मिली है, 3.6 की तुलना में 2021-22 में यह 3.9 हो गई। तो हम ग्राफ के माध्यम से देख रहे हैं कि जो भारत की कृषि अर्थव्यवस्था में वृद्धि दर है वह पॉजिटिव निगेटिव बस हल्का परिवर्तन होता रहता है, तो इसमें कोई विशेष सकारात्मक वृद्धि देखने को नहीं मिल रही है। तीसरा जो कारक है, देश में कुल कार्यबल का चौवन परसेंट से अधिक हिस्सा अभी भी कृषि और संबद्ध क्षेत्र में संलग्न है। कृषि और संबद्ध क्षेत्र का मतलब कृषि के अंतर्गत पशुपालन, मत्स्य पालन, ये सारे जो क्षेत्र हैं वो कृषि के अंतर्गत ही आते हैं और कृषि और संबद्ध क्षेत्र में आज भारत का कार्यबल चौवन परसेंट से अधिक कार्य कर रहा है। किंतु अगर इसके कॉन्टेक्स्ट में देखें, इसके अनुपात में देखें तो कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र का जो सकल मूल्यवर्धन है उसकी हिस्सेदारी मात्र 18.8% है, जो अभी बहुत कम है और यह जो डाटा है वह आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 का है। नेक्स्ट, जलवायु परिवर्तन के द्वारा आज मौसम पैटर्न में लगातार बदलाव देखा जा रहा है, जिससे आकस्मिक बाढ़, सूखा, तापमान में निरंतर वृद्धि हुई है। भारतीय कृषि का मानसून पर निर्भर होना इसे और भी अधिक सुभेद्य बनाता है। भारत की जो कृषि व्यवस्था है वह ज़्यादातर मानसून प्रणाली पर निर्भर है और इस तरीके से जलवायु परिवर्तन के द्वारा मानसून पैटर्न में लगातार बदलाव होना कृषि क्षेत्र को और अधिक सुभेद्य बनाता है और ये सब कारक आज मांग कर रहे हैं कि कृषि क्षेत्र में विज्ञान और प्रौद्योगिकी को अपनाया जाना चाहिए। बिहार के संदर्भ में कुछ agriculture से रिलेटेड डाटा है जिनको देख लेते हैं। अगर बिहार के संदर्भ में क्वेश्चन पूछा जाए तो आप लोग इन डाटा को शामिल कर सकते हैं अपने क्वेश्चन में। जैसे बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्र में 60% जो हिस्सेदारी है वह कृषि क्षेत्र की है। तो दूसरा, बिहार राज्य की जो जीडीपी है उसमें कृषि क्षेत्र की हिस्सेदारी देखें तो 24 से 25% की हिस्सेदारी है। कुल कार्यबल का लगभग 75 से 70% संलग्न है। अगर हम भारत के कॉन्टेक्स्ट में तुलना करें तो बिहार राज्य में कृषि कार्यबल अधिक है। भारत में हमने देखा था चौवन परसेंट से अधिक, लेकिन बिहार राज्य में जो कुल कार्यबल है उसका 75 से 77 परसेंट हिस्सा कृषि क्षेत्र में संलग्न है। प्राकृतिक उपजाऊ मिट्टी जैसे जलोढ़ मिट्टी जो कृषि के लिए उपजाऊ मानी जाती है और यह बिहार की महत्वपूर्ण संपदा है। आप जानते हैं बिहार का जो क्षेत्र है, मैदानी क्षेत्र, वह ज़्यादातर जलोढ़ मिट्टी से संपन्न है और इसके कारण बिहार एक महत्वपूर्ण स्टेट हो जाता है कृषि क्षेत्र के संदर्भ में। बिहार राज्य लीची, अनानास, जूट जैसे कुछ उत्पादक हैं जिनमें अग्रणी राज्यों की सूची में यह आता है। इस तरीके से देखें तो उपजाऊ भूमि, जल संसाधनों की प्रचुर मात्रा बिहार में देखते हैं। कई नदियां, कोसी नदी, गंगा नदी, ये सारी नदियां जो हैं बिहार से होकर ही बहती हैं और वर्षा का भी औसतन स्तर लगभग 1120 एमएम के आसपास वर्षा होती है, तो भूमि भी उपजाऊ है। बिहार राज्य में जल संसाधनों की प्रचुर मात्रा भी है, लेकिन इसके बावजूद बिहार की जो कृषि व्यवस्था है स्पेशली उत्पादन के संदर्भ में संघर्ष करती हुई नजर आ रही है। अर्थात ये सारे पॉजिटिव इंडिकेटर्स होते हुए भी बिहार कृषि की जो उत्पादन क्षमता है वह अन्य राज्यों की तुलना में निम्न बनी हुई है। इस तरह बिहार के कंटेक्स्ट में देखें तो भी कृषि क्षेत्र में विज्ञान और प्रौद्योगिकी आज समय की मांग है, समय की आवश्यकता है। अब हम देखेंगे कृषि क्षेत्र में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की भूमिका और इसकी उपयोगिता, और इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी को लेंगे जो कृषि क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं, जिसमें हम जैव प्रौद्योगिकी को शामिल करेंगे, विज्ञान प्रौद्योगिकी, ड्रोन प्रौद्योगिकी, रोबोटिक्स, कृत्रिम बुद्धिमत्ता आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, नाभिकीय प्रौद्योगिकी, sensor and IoT, internet of things पर आधारित प्रौद्योगिकी। इसके बाद कुछ अन्य प्रौद्योगिकियां होंगी जो कृषि क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती हैं। तो सबसे पहले जैव प्रौद्योगिकी के बारे में देखेंगे। जैव प्रौद्योगिकी से निर्मित अनुवांशिक रूप से संशोधित फसलें, जिसे जीएम क्रॉप्स कहते हैं, जेनेटिक मॉडिफाइड क्रॉप्स, और ये क्रॉप्स कृषि क्षेत्र में एक अमूलचूल परिवर्तन ला सकती हैं। इसमें पहला पॉइंट जो जीएम क्रॉप्स से संबंधित है, और ये जीएम क्रॉप्स जैव प्रौद्योगिकी द्वारा निर्मित की जाती हैं। जीएम क्रॉप्स जो होती हैं वह कठोर जलवायु परिस्थितियों जैसे सूखा, गर्मी, अत्यधिक ठंडी या लवणता आदि के प्रति अत्यधिक सहनशील होती हैं। अर्थात जो जलवायु परिवर्तन के कारण आज मौसम परिवर्तन बदल रहा है, कभी आकस्मिक बाढ़, कभी सूखा, तापमान में निरंतर वृद्धि, तो इसके कारण जो जीएम क्रॉप्स हैं वह अधिक महत्वपूर्ण साबित हो सकती हैं, क्योंकि वह इन कठोर जलवायु परिस्थितियों में अत्यधिक सहनशील हैं, अत्यधिक इसके प्रति सहिष्णु हैं। दूसरा, जो जेनेटिक मॉडिफाइड क्रॉप्स होती हैं यह कीटनाशकों, तृणनाशकों के हमलों के प्रति प्रतिरोधी होती हैं, क्योंकि जो जेनेटिक मॉडिफाइड क्रॉप्स होती हैं इनको कृत्रिम रूप से बनाया जाता है बायोटेक्नोलॉजी की मदद से, इसलिए इस क्रॉप्स को इस तरीके से निर्मित किया जाता है, बनाया जाता है कि वह सूखे के प्रति सहनशील हो, अत्यधिक गर्मी, ठंडी जो लवणता हो उसके भी प्रति अधिक सहनशील हो, ताकि ऐसे भी क्षेत्रों में कृषि को उगाया जा सके। दूसरा, आप देखते हैं कृषि में स्थानिक रोग, कीट हमलों के कारण फसल पूरी तरीके से बर्बाद हो जाती है, इसलिए जेनेटिक मॉडिफाई अर्थात जो पारंपरिक बीज होते हैं उसके जीन में परिवर्तन करके इस तरीके से उस बीज को तैयार किया जाता है कि वह कठोर जलवायु परिस्थितियों, जो कीट और स्थानीय जो रोग लग जाते हैं फसलों में, उनके प्रति जो है सहनशील हो, सहिष्णु हो।
जैसे उदाहरण के लिए अगर हम कीटनाशकों की बात करें, तृणनाशकों के हमलों के प्रति जो प्रतिरोधी क्रॉप्स हैं उसमें बीटी कपास, बीटी बैंगन का आप लोग उदाहरण दे सकते हैं। नेक्स्ट, कम श्रम कम लागत के साथ फसल उत्पादकता में वृद्धि होती है, क्योंकि जीएम क्रॉप्स को इस तरीके से बनाया जाता है कि उसमें कम श्रम हो, कम लागत के साथ उसको उगाया जा सके और इसके साथ साथ में फसल की जो उत्पादकता हो पारंपरिक बीजों की तुलना में अधिक हो, तो जिससे क्या होगा, कृषि तो लाभकारी होगा और भारत का जो लक्ष्य है किसानों की आय को दुगना करना कृषि क्षेत्र में, उसके भी लक्ष्य को हम प्राप्त कर सकते हैं। अगला, बढ़ती हुई जनसंख्या को खाद्य एवं पोषण सुरक्षा प्रदान करने में भी बायोटेक्नोलॉजी की अहम भूमिका हो सकती है, क्योंकि जीएम जो क्रॉप्स होती हैं हम देख रहे हैं कि यह ऐसे क्षेत्रों में भी उग सकती हैं जहां पर अत्यधिक सूखा, लवणता, गर्मी, ठंडी है और ये कम श्रम कम लागत के साथ साथ में अधिक उत्पादकता में भी वृद्धि होती है, जिससे बढ़ती जनसंख्या को न सिर्फ खाद्य सुरक्षा प्राप्त होगी बल्कि पोषण सुरक्षा को भी सुनिश्चित किया जा सकता है। जीएम मॉडिफाई क्रॉप्स के माध्यम से जो उत्पादकता होती है उसको हम अधिक विटामिन, अधिक खनिज युक्त बना सकते हैं। उदाहरण के लिए आप गोल्डन राइस को देख सकते हैं जो जीएम क्रॉप्स है और इसके द्वारा राइस जो पारंपरिक रूप से चावल होता है उसमें कुछ मॉडिफाई परिवर्तन करके इसको अधिक विटामिन और अधिक खनिज वाला बनाया गया था, जिसे हम गोल्डन राइस के रूप में देखते हैं। अगला जो कृषि से संबंधित क्षेत्र है, पशु क्षेत्र, जो भारत की कृषि में एक अग्रणी भूमिका निभाता है और इस क्षेत्र में भी बायोटेक्नोलॉजी अहम भूमिका अदा कर सकती है। जैसे जो भ्रूण अंतरण प्रौद्योगिकी होती है बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा ही इसका निर्माण किया जाता है और जो पशुधन की उत्पादकता में सुधार कर सकती है। इसके द्वारा बायोटेक्नोलॉजी के माध्यम से पशु रोगों के विरुद्ध नैदानिकी अर्थात चिकित्सीय प्रयोग भी किए जा सकते हैं। जो पशुओं में रोग होते हैं उनको दूर किया जा सकता है। तो ये हमने बायोटेक्नोलॉजी के यूज देखे agriculture में। अब हम देखेंगे नैनो टेक्नोलॉजी का क्या यूज हो सकता है कृषि क्षेत्र में। पहला, नैनो सेंसर के माध्यम से मिट्टी की स्थिति एवं फसलों पर निगरानी के लिए इसका उपयोग किया जा सकता है। नेक्स्ट, सिल्वर नैनो कणों के जरिए खाद्य पदार्थों को काफी समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है। आप देखते हैं कि जो खाद्य भंडारण क्षमता है भारत की, उसमें कई टन खाद्यान्न खराब हो जाता है, तो सिल्वर नैनो कणों के जरिए खाद्य पदार्थों को अधिक समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है। तीसरा, नैनो जेल जो होता है, जैसे उत्पादकों के माध्यम से कीट को नियंत्रित किया जा सकता है और नैनो कैप्सूल एवं नैनो इमल्सनों से रासायनिक उर्वरक ज़्यादा दक्षता इफिशियंसी से निर्मित हो सकते हैं। उसके लिए आप उदाहरण दे सकते हैं कि तरल नैनो यूरिया का निर्माण किया गया हाल ही में और यह नैनो टेक्नोलॉजी बेस है। यह पारंपरिक यूरिया की आवश्यकता को न्यूनतम 50% तक कम कर सकता है। तो इससे न केवल मिट्टी का संरक्षण होगा बल्कि कृषि की लागत कम होगी। जब यूरिया 50% तक कम हो जाएगा तो कृषि लागत में कमी आएगी। बायोटेक्नोलॉजी, नैनो टेक्नोलॉजी को हमने देख लिया, कृषि क्षेत्र में क्या इसकी उपयोगिता है। अब देखेंगे रोबोटिक्स का कैसे यूज कर सकते हैं कृषि क्षेत्र में। रोबोटिक्स यानी रोबोट जो होते हैं उनको कृषि क्षेत्र में किस तरीके से यूज किया जा सकता है जिससे कृषि को और अधिक उपयोगी बनाया जा सके। तो जो रोबोट्स होते हैं वो काफ़ी सकारात्मक वृद्धि कर सकते हैं कृषि उत्पादकता में, विशेषतः उच्च मूल्य वाली फसलें जिसमें गहन श्रम की आवश्यकता होती है। जैसे रोबोट के जरिए आप फसलों की कटाई कर सकते हैं, खरपतवार नियंत्रण में इसका यूज कर सकते हैं, बीज रोपण आदि में रोबोट का प्रयोग किया जा सकता है।
नेक्स्ट, पशुधन अनुप्रयोग में रोबोट्स का यूज कर सकते हैं। दूध दुहने में, पशुओं की साफ सफाई, चारे की व्यवस्था आदि करने में रोबोट्स का यूज कर सकते हैं, जिससे कृषि क्षेत्र में जो लागत है वो कम होगी और कम समय में कृषि क्षेत्र को किया जा सकता है। और जो सस्य गहनता का एक सिद्धांत है कि लगभग साल में तीन फसलें बोनी चाहिए कम से कम, तो जब रोबोट्स के द्वारा कम समय में जल्दी जल्दी काम होगा तो इस सिद्धांत को भी हम लागू कर सकते हैं, जिससे कृषि क्षेत्र की उत्पादकता बढ़ेगी और कृषि क्षेत्र के संदर्भ में मिट्टी की भी उर्वरता बढ़ेगी। नेक्स्ट, ड्रोन प्रौद्योगिकी। ड्रोन प्रौद्योगिकी यह किसानों को फसलों और मृदा से जुड़ी वास्तविक रियल टाइम में सूचना उपलब्ध कराने और खेतों में बिना गए फसलों की निगरानी की जा सकती है। अगला, ड्रोन प्रौद्योगिकी के माध्यम से क्लाउड सीडिंग, अर्थात ड्रोन के माध्यम से आप बुआई कर सकते हैं खेतों की, कीटनाशक दवाओं का आप छिड़काव कर सकते हैं व मृदा विश्लेषण आदि में जो है ड्रोन प्रौद्योगिकी का कुशल प्रयोग करके कृषि की उत्पादकता को बढ़ाया जा सकता है। अगला, नाभिकीय प्रौद्योगिकी। नाभिकीय प्रौद्योगिकी आप जरूर अपने अगर एग्जाम में पूछ लिया जाए कृषि क्षेत्र में तो इस पॉइंट को जरूर शामिल कीजिएगा, क्योंकि हम लोग नाभिकीय जो टेक्नोलॉजी होती है उसको ज़्यादातर नाभिकीय रिएक्टर ऊर्जा के संबंध में ही पढ़ते हैं, लेकिन नाभिकीय प्रौद्योगिकी का यूज कृषि क्षेत्र में एक अहम भूमिका निभा सकता है। जैसे रेडियो समस्थानिकों की मदद से फसलों की गुणवत्ता और उनकी उपज बढ़ाई जा सकती है। रेडियो एक्टिव किरणों की सहायता से विकसित होने वाले बीज एवं फसल सूखे रोगाणुओं के प्रति प्रतिरोधी होते हैं। तो नाभिकीय टेक्नोलॉजी का यूज कृषि में दो प्रकार से, पहला तो इसकी फसल की गुणवत्ता और उसकी उपज बढ़ाई जा सकती है, और दूसरा रेडियो एक्टिव विकिरण की सहायता से जो बीज विकसित होते हैं वो सूखे और रोगाणुओं के प्रति प्रतिरोधी होते हैं। उदाहरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी ने नाभिकीय कृषि को बढ़ावा दे रही है और इंडिया में भी इस तरीके की कृषि को बढ़ावा दिया जा रहा है और भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो रहे हैं नाभिकीय प्रौद्योगिकी को लेकर कृषि के संदर्भ में। अगर हम रेडियो समस्थानिक की बात करें तो यह नाभिकीय विखंडन के दौरान विभिन्न प्रकार के रेडियो समस्थानिक बनते हैं। अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का भी यूज हम कृषि क्षेत्र में महत्वपूर्ण तरीके से कर सकते हैं। जैसे रिमोट सेंसिंग आपका हो गया, जीपीएस तकनीकी होगी, इसके द्वारा हम फसलों की निगरानी कर सकते हैं, मृदा विश्लेषण कर सकते हैं और मौसम की पूर्व सूचना को वास्तविक समय पर प्राप्त किया जा सकता है। और मौसम की पूर्व सूचना एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकता है कि लोगों को पता चल जाए पहले ही कि सूखा पड़ने वाला है तो वो उस तरीके की कृषि करे जो सूखे के प्रति सहनशील हो। तो इस तरीके से मौसम की पूर्व सूचना जो है कृषि क्षेत्र में एक अहम भूमिका निभा सकता है। इसके अलावा रिमोट सेंसिंग, जीपीएस तकनीकी, फसलों की निगरानी और मृदा के विश्लेषण में अहम भूमिका तो निभाती है। नेक्स्ट, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। यह आर्टिफिशियल युक्त उपकरण जो होते हैं वह बीज बोने के अनुकूल एवं उचित समय का पता लगाने और उसके अलावा कीटों के हमलों की पूर्व सूचना प्राप्त करने आदि में मदद कर सकते हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कि कब बीज को बोना है और उचित समय में अगर बीज बोए जाएंगे तो जो कृषि की उत्पादकता होगी वो बढ़ेगी और दूसरा कीटों की हमले की जो है पूर्व सूचना मिल जाएगी, जिससे कीटनाशक का छिड़काव किया जा सकता है कृषि में और फसलों को बचाया जा सकता है।
नेक्स्ट जो प्रौद्योगिकी है वह सेंसर एवं इंटरनेट ऑफ थिंग्स आईओटी आधारित प्रौद्योगिकी। इस तरीके की प्रौद्योगिकी द्वारा फसलों और मृदा स्वास्थ्य की जांच जैसे आर्द्रता व नाइट्रोजन स्तर का पता लगाने आदि में जो है उचित विश्लेषण किया जा सकता है सेंसर और इंटरनेट ऑफ थिंग्स के द्वारा। तो हमने इस तरीके से कई प्रौद्योगिकियों को पढ़ा, कृषि क्षेत्र में कैसे इसका यूज कर सकते हैं, बायोटेक्नोलॉजी जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, नैनो टेक्नोलॉजी के बारे में देखा, कृषि क्षेत्र में कैसे इसका यूज किया जा सकता है, देन रोबोटिक्स और ड्रोन प्रौद्योगिकी, नाभिकीय प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, सेंसरशिप और इंटरनेट ऑफ थिंग्स। कुछ अन्य प्रौद्योगिकियां भी हैं जो कृषि क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती हैं, जिसमें ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, सोलर प्रौद्योगिकी, सोलर टेक्नोलॉजी के द्वारा हम आज देख रहे हैं बड़े पैमाने पर सिंचाई, ये सारी चीज़ें हो रही हैं, तो सोलर टेक्नोलॉजी कृषि क्षेत्र में जो ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसको पूरा किया जा सकता है। जैव ईंधन प्रौद्योगिकी कृषि क्षेत्र को लाभकारी बना सकती है। सूचना और संचार प्रौद्योगिकी आदि जो है कृषि व संबंध क्षेत्र में महत्वपूर्ण उपयोगी साबित हो सकती हैं। तो इन सभी टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देना चाहिए जिससे कृषि जो है अधिक लाभकारी हो और उसका जीडीपी में जो अनुपात है उसको बढ़ाया जा सके। भारत एक कृषि प्रधान क्षेत्र है और उस संदर्भ में जो प्रोडक्टिविटी आनी चाहिए कृषि की, अगर हम अन्य देशों की तुलना करें चीन, यूएसए, तो उन सबके संदर्भ में अभी कृषि की प्रोडक्टिविटी बहुत पीछे है क्योंकि यहाँ पर टेक्नोलॉजी का अभाव दिखता है। अब देखेंगे कृषि क्षेत्र में प्रौद्योगिकी की भूमिका को बढ़ाने हेतु क्या सरकार के द्वारा प्रयास किए गए। तो इस प्रयासों में पहला डिजिटल कृषि मिशन 2021 से 25 तक इसको लाया गया, भारतीय कृषि में डिजिटलीकरण को बढ़ावा देने के लिए। एकीकृत किसान सेवा मंच, इसमें देख सकते हैं ये सारी जो प्रयास हैं वह कृषि क्षेत्र में प्रौद्योगिकी को बढ़ाने हेतु लाए गए। अगला कृषि में राष्ट्रीय ई गवर्नेंस योजना, पशुधन जीनोमिक्स स्कीम, ये सारी स्कीमें आपको बस याद करनी है। ई सागु जो किसानों को विशेषज्ञ सलाह हेतु लाई गई थी। कृत्रिम बुद्धि बुद्धिमत्ता बुआई ऐप, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बुआई ऐप, राष्ट्रीय सतत कृषि मिशन योजना, कृषि नेट परियोजना लाई गई थी। आत्मा योजना कृषि में यंत्रीकरण को बढ़ावा देने के लिए, और इसरो द्वारा एक पोर्टल स्टार्ट किया गया था जिसका नाम भुवन था, और यह भी जियो पोर्टल है जो कृषि क्षेत्र में प्रौद्योगिकी की भूमिका को बढ़ाता है। नेक्स्ट कृषि मशीनीकरण पर उपशमन यह योजना लाई गई थी 2014-15 में, और इसके अलावा भी कई अन्य योजनाएं हैं जो कृषि क्षेत्र में डिजिटलीकरण को बढ़ावा देती हैं, जिसमें किसान कॉल सेंटर, कृषि बाजार ऐप, मृदा स्वास्थ्य पोर्टल आदि। तो ये सारी स्कीमें हैं, आपको बस इनको याद करना है। अगर क्वेश्चन में आ जाए तो आप लोग इन योजनाओं का जरूर जिक्र कीजिएगा। अब देखेंगे हम लोग कृषि क्षेत्र में प्रौद्योगिकी को अपनाने से संबंधित क्या चुनौतियां हैं। कृषि में प्रौद्योगिकी को अपनाना एक क्रांतिकारी पहल साबित हो सकती है, लेकिन भारत में अभी कई ऐसी बाधाएं, कई ऐसी चुनौतियां हैं जो कृषि में प्रौद्योगिकी को अपनाने में समस्या उत्पन्न करती हैं, जिसमें पहला अनुसंधान एवं विकास, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में कमी देखती देखी जाती है। और उदाहरण के लिए आप डाटा देख सकते हैं कि कृषि में जीडीपी का एक परसेंट से भी कम हिस्सा रिसर्च और डेवलपमेंट पर व्यय होता है।
नेक्स्ट, डिजिटल अवसंरचना का अभाव दिखाई देता है, जिससे बिजली, इंटरनेट कनेक्टिविटी आदि जो हैं इसकी समस्या देखने को मिलती है, विशेषता ग्रामीण और सुदूर क्षेत्रों में। और ग्रामीण क्षेत्र ही कृषि के लिए सबसे अग्रणी है और यहाँ पर इंटरनेट कनेक्टिविटी जैसी समस्या डिजिटलीकरण को कृषि क्षेत्र में अपनाने में बाधा पहुंचा रही है। नेक्स्ट, कुछ नीतिगत मुद्दे, जैसे केंद्र व राज्य सरकारों के मध्य कृषि से संबंधित मुद्दों पर नीतिगत सामंजस्य का अभाव दिखता है। और उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं तीन कृषि कानूनों का निरस्त होना, और ये जो कृषि कानून थे इसमें कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देने संबंधी भी विचार शामिल थे। अगला, शिक्षा एवं कौशल की कमी। किसानों में कृषिगत प्रौद्योगिकी का कुशलता से उपयोग करने हेतु तो शिक्षा और प्रशिक्षण का अभाव है। तो आप जानते हैं किसान भारत के ज़्यादातर अशिक्षित ही हैं, अकुशल हैं, तो इस तरीके से टेक्नोलॉजी की कैसे अपनाई जा सकती है भारतीय किसानों के बीच में, तो ये भी एक बड़ी समस्या है कृषिगत प्रौद्योगिकी के समक्ष। नेक्स्ट, डिजिटल तकनीकी से कृषि होने पर अकुशल श्रमिकों की मांग में कमी आएगी, जिससे ग्रामीण क्षेत्रों में आर्थिक असमानता, लैंगिक अंतराल एवं रोजगार विहीन समाज को बढ़ावा मिलेगा। तो आप जानते हैं कि जो कृषि प्रणाली में जो श्रम बल है वह अकुशल है, ज़्यादातर अशिक्षित है, और इस तरीके से अगर डिजिटल तकनीकी के माध्यम से कृषि होने लगेगी तो केवल उन्हीं लोगों की मांग होगी जो कुशल श्रमिक हैं। तो जो अकुशल श्रमिक है, इतना बड़ा हिस्सा भारत का कृषि क्षेत्र में लगा हुआ है, तो ये एक प्रकार से बेरोजगार हो जाएगा और ग्रामीण क्षेत्र में आर्थिक असमानता और लैंगिक अंतरालता में एक बड़ा उछाल देखने को मिल सकता है, जो समाज के सामाजिक आर्थिक विकास में बड़ी बाधा बन जाएगा। नेक्स्ट, जलवायु एवं पर्यावरणीय मुद्दा आदि ये सारे जो समस्याएं हैं वह कृषि क्षेत्र में प्रौद्योगिकी के समक्ष एक बाधा, एक चुनौती बनी हुई है। ये जो समस्याएं हैं, ये जो बाधाएं हैं, इसके समाधान हेतु क्या सुझाव हो सकते हैं, तो वे फॉरवर्ड के रूप में हम इसको देखेंगे, जिसमें पहला हो सकता है कृषि तकनीकी क्षेत्र के उत्थान के लिए एक विशेष कोष की स्थापना की जानी चाहिए। अर्थात एक ऐसा कोष का निर्माण होना चाहिए जो कृषि में तकनीकी क्षेत्र को बढ़ावा देने पर केंद्रित हो। नेक्स्ट, किसानों को कृषि संबंधित तकनीकी कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने पर जोर देना चाहिए, और ये महत्वपूर्ण भी है। जब तक किसानों को डिजिटलीकरण की शिक्षा नहीं दी जाएगी तब तक कैसे कृषि क्षेत्र में प्रौद्योगिकी को बढ़ावा दिया जा सकेगा। नेक्स्ट, कृषि में अवसंरचनात्मक विकास पर अधिक बल देने की आवश्यकता है। कनेक्टिविटी हो ग्रामीण क्षेत्रों में, इंटरनेट, बिजली, ये सारी जब तक चीजें नहीं होंगी तब तक कृषि क्षेत्र में डिजिटलीकरण का जो सपना है वो साकार नहीं हो सकता। अगला, 2022 तक किसानों की आय दुगनी करने हेतु अशोक दलवाई समिति की अनुशंसाओं का पालन किया जाना चाहिए। इस पॉइंट को आपको जरूर शामिल करना है, अशोक दलवाई समिति, और इसकी सिफारिशों को आप शामिल करेंगे तो आपका क्वेश्चन औरों से ऑथेंटिक होगा, क्योंकि वे फॉरवर्ड के रूप में किसी समिति की अनुशंसाओं का शामिल करना आपके आंसर को एक एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल प्रदान करता है। तो अशोक दलवाई समिति ने सिफारिश की थी कि देश में छोटे एवं सीमांत जोतों की संख्या आप जानते हैं कि 80% से भी अधिक है, और सीमांत जोत का मतलब होता है एक हेक्टेयर से कम जिसके पास भूमि होती है। तो समिति ने सिफारिश की देश में छोटे और सीमांत जोतों की संख्या को ध्यान में रखते हुए रिसर्च और डेवलपमेंट अर्थात अनुसंधान एवं विकास का लक्ष्य लघु स्तर के उन्नत मशीनों के विकास और डिजाइन पर केंद्रित होना चाहिए। लघु स्तर के जब मशीन होंगे तो जो छोटे किसान हैं वो भी कृषि क्षेत्र में प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देंगे। और सीमांत जोत की संख्या आप जानते हैं कि भारत में एक बड़ा हिस्सा 80 परसेंट से भी अधिक हिस्सा सीमांत जोत का है। इसलिए समिति ने अनुशंसा की कि जो कृषि और प्रौद्योगिकी के जो उपकरण हैं वह लघु स्तर के हों, ताकि ये जो सीमांत जोत वाले हों वो भी इसका प्रयोग कर सकें। नेक्स्ट, विभिन्न स्तरों पर स्थित custom hiring centre. Custom hiring centre ऐसे सेंटर होते हैं जो किसानों को कम दाम पर कृषि यंत्र उपलब्ध कराते हैं, को उपयुक्त सहायता दी जानी चाहिए ताकि वो आधुनिक तकनीकों जैसे ड्रोन आदि को भी शामिल कर सकें। तो अभी जो कस्टम हायरिंग सेंटर्स हैं उसमें अगर यंत्रीकरण की बात करें तो ट्रैक्टर और अन्य कई यंत्र हैं, लेकिन दलवाई समिति की सिफारिश है कि इसको जो है अधिक सहायता दी जानी चाहिए, अधिक वित्तीय सहायता दी जानी चाहिए ताकि इसमें आधुनिक तकनीकों, ड्रोन, रोबोटिक्स ये सारी चीज़ें भी शामिल हो सकें। अब हमारा निष्कर्ष होगा और निष्कर्ष की हेडिंग हमको अपने आंसर में नहीं बनाना होता है, केवल यहाँ पर आपको समझाने के लिए एक पॉइंट के रूप में हम लिखते हैं। निष्कर्ष आप लिख सकते हैं कि 21वीं सदी प्रौद्योगिकी का दौर है। आप जानते हैं 21वीं सदी में जो है प्रौद्योगिकी ही हर क्षेत्र को परिभाषित कर रही है। तो यह जो दौर चल रहा है वह प्रौद्योगिकी का दौर है। जैसे जैसे दुनिया नई तकनीकों की ओर आगे बढ़ रही है, भारत के पास भी कृषि जैसे क्षेत्रों में तकनीकी को व्यापक स्तर पर अपनाकर एक नई क्रांति लाने का अवसर है। जैसे हरित क्रांति ने कृषि उत्पादन में आमूलचूल वृद्धि की है, वैसे ही आज भारत में कृषि के लिए प्रौद्योगिकी अगला बड़ा कदम साबित हो सकता है। यह कदम सतत विकास के लक्ष्य की पूर्ति हेतु आवश्यक भी है। इस तरीके से हमने कृषि क्षेत्र में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की क्या भूमिका, क्या उपयोगिता हो सकती है, क्या अभी इसकी समक्ष समस्याएं, क्या चुनौतियां, क्या बाधाएं अभी कृषि क्षेत्र में प्रौद्योगिकी को अपनाने के संबंध में इन सारे पहलुओं पर चर्चा की है। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वे फॉरवर्ड की जो हेडिंग होती है इसको अपने क्वेश्चन में जरूर शामिल कीजिएगा, क्योंकि जो वे फॉरवर्ड की जो पॉइंट्स होते हैं ये आपके क्वेश्चन को एक एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल प्रदान करते हैं। हमारा कोई मुद्दा होता है जिस मुद्दे पर हम क्वेश्चन लिखते हैं उसमें पॉजिटिव, निगेटिव ये दो पॉइंट तो होते ही हैं, लेकिन एक आप एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर होने के नाते आपका क्या सुझाव है, आप इस समाधान हेतु क्या सुझाव दे सकते हैं, इसलिए यह जो बिंदु होते हैं वे फॉरवर्ड के काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाते हैं आपके क्वेश्चन के लिए। इस टॉपिक से जुड़े हर पहलू पर मैंने चर्चा की है। अब किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाए आप लोग उसको बहुत ही आसानी से लिख लेंगे। कई टेक्नोलॉजी को हमने इसमें देखा, लगभग 8 से 9 टेक्नोलॉजी पर विस्तृत हमने चर्चा की। जैव प्रौद्योगिकी और नैनो प्रौद्योगिकी को खासकर हमने देखा क्योंकि इस पर अलग से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हालांकि अभी तक इस तरीके से क्वेश्चन नहीं आया है। क्वेश्चन प्रायोगिक स्तर पर आपसे पूछा जाता है, जैसे कृषि क्षेत्र में क्या विज्ञान और प्रौद्योगिकी की भूमिका हो सकती है, स्वास्थ्य क्षेत्र में। इससे पहले हमने आपदा प्रबंधन के टॉपिक को कवर कर लिया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, जब तक के लिए आप पढ़ते रहें, स्वस्थ रहें। थैंक यू, जय हिंद।